ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है greenhouseeffect और उसी के अंदर हम पढ़ेंगे globalwarming. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर का अगला topic, that is greenhouseeffect और globalwarming. ठीक, इससे पहले एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर में मैंने वाटर वाले पार्ट में बहुत सारे टॉपिक किए थे, जैसे कि safe water, problem habitation, sources of water, shallow well, deep well के बीच में difference, sanitary well, water pollution, उसके इंडिकेटर्स, डिजीजेज ऑफ वाटर, उसमें water borne disease, water wash disease, water related disease, water based disease पढ़ा था। फिर purification of water large scale और स्मॉल स्केल के बीच में पढ़ा था हमने। फिर स्लो लार्ज स्केल में स्लो सैंड फिल्टर पढ़ा था, उसके अंदर वाइटल लेयर पढ़ा था, रैपिड सैंड फिल्टर पढ़ा था, दोनों के बीच में डिफरेंस पढ़ा था। डिसइंफेक्शन ऑफ वाटर कैसे करते हैं उसके मेथड्स देखे थे, उसमें क्लोरिनेशन, ओजोनेशन, मेम्ब्रेन प्रोसेस भी पढ़ा था। हाउस होल्ड या स्मॉल लेवल पे कैसे प्योरिफिकेशन करते हैं वो भी देखा था। Steps of disinfection of well देखा था, उसके तहत हमने डबल पॉट मेथड देखा था, हॉरॉक्स अपरेटस देखा था, हॉरॉक्स अपरेटस का न्यूमेरिकल भी सॉल्व किया था हमने। फिर हमने हार्डनेस ऑफ वाटर देखा, वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स देखे, उसके अंदर माइक्रोबायोलॉजिकल एस्पेक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट था, उसको भी डिस्कस किया था अलग से। फिर वाटर हार्वेस्टिंग और स्विमिंग पूल सैनिटेशन। ठीक, वाटर वाले पार्ट में तो ये सब किया था हमने। फिर एयर वाला पार्ट आया था, उसमें हमने कंफर्ट जोन देखा था, McArdle's maximum allowable sweat rate देखा था, इसमें predicted four hour sweat rate भी देखा था। फिर air temperature, air humidity, cooling power of the air भी देखा था, एयर पॉल्यूशन देखा, उसके बाद हमने उसके इंडिकेटर्स, उसके मॉनिटरिंग कैसे करेंगे, उसके प्रिवेंशन एंड कंट्रोल को देखा। ठीक, उसके बाद एयर वाले पार्ट का अगला टॉपिक जो आज हम करेंगे that is greenhouseeffect और globalwarming. ठीक, तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस आप चैनल की प्लेलिस्ट खोलेंगे तो आपको ये सारे वीडियोस उनके नोट्स के साथ चैनल की प्लेलिस्ट में एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाली प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा आज का topic that is greenhouseeffect और globalwarming. तो भाई greenhouseeffect जो होता है वो कौन सी गैसेस से होता है, पहले तो ये जानना जरूरी है। मुख्यतः वो वाटर वेपर जैसे कि भाप वगैरह और carbon dioxide, methane, nitrous oxide, मुख्यतः इन गैसों की वजह से greenhouseeffect होता है। तो अगर आपसे कोई सवाल करे कि भाई ग्रीन हाउस गैसेस मुख्यतः जो मेन कंट्रीब्यूशन होता है वो कौन-कौन सी गैसेस से होता है, तो देखो वाटर वेपर या जिसको हम भाप वगैरह कहते हैं, तो उसका सबसे ज्यादा होता है, हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन तो वाटर वेपर का होता है thirty six to seventy percent. पर कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका मैक्स सेकंड हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन होता है, लेकिन मैक्सिमम इफेक्ट जो होता है globalwarming कराने में वो कार्बन डाइऑक्साइड का होता है। उसके बाद मीथेन भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, बहुत सारी हैं। एक ओजोन नाम याद रखना, जब भी आपको ग्रीन हाउस गैसेस या greenhouseeffect या globalwarming शब्द आएगा ना, ओजोन का नाम जरूर याद रखना।
ये जो ओजोन होती है या ओजोन लेयर होती है, ये बेनिफिशियल होती है। क्यों? क्योंकि यूवी रेज जो सन से आ रही हैं, सनलाइट के थ्रू जो यूवी रेज, अल्ट्रावायलेट रेज आ रही हैं, उनको ये कट कर देती है, उनको हम पे एक्सपोजर होने नहीं देती है। तो उस तरह से ये बचाव करती है हमारा। मगर पंगा क्या है, ये जो ओजोन लेयर है ना, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स वगैरह जो निकलती हैं, वो इस नॉन नेचुरल गैस जो होती है वो ओजोन लेयर को निपटा रही हैं। वो धीरे धीरे करके ओजोन लेयर में छेद कर रही हैं, ओजोन लेयर को खराब कर रही हैं, जिसकी वजह से फिर greenhouseeffect हो रहा है, globalwarming हो रही है। तो ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स और कार्बन डाइऑक्साइड ये सब बहुत खतरनाक चीजें हैं, ठीक। तो ओजोन को इस तरह से याद रखना कि भैया बेनिफिशियल होती है, मगर क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स जो है वो उसको डिप्लीट करने में बहुत अहम रोल प्ले करते हैं। अब हम जो पढ़ रहे थे उस पर आते हैं, that is greenhouseeffect क्या होता है, ठीक। तो जो ये ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं ना, इनका मेन काम क्या होता है, ये क्या करती हैं, एनर्जी को एब्जॉर्ब करती हैं। कौन सी एनर्जी, जैसे कि हीट रेडिएशन वगैरह जो अर्थ से रिफ्लेक्ट होकर वापस जा रहा है उसको एब्जॉर्ब करती हैं, और जो सोलर रेडिएशन जो सूरज की तरफ से आ रहा है उसको अंदर आने देती हैं। मतलब कैसा, मान लो कि ये आपकी ग्रीन हाउस गैसेस की पूरी की पूरी लेयर है, ठीक है। तो जो सूरज से इनकमिंग सोलर रेडिएशन है उसको तो आने देती हैं, मगर जो हीट रेडिएशन जा रहा है उसको कुछ कुछ तो जाने देती हैं, बाकी एब्जॉर्ब कर लेती हैं। उससे होता क्या है, उससे हमारी जो सतह होती है अर्थ की वो गर्म रहती है, लेकिन बहुत गर्म नहीं, ठीक है। क्यों? क्योंकि बहुत थोड़ी सी ये पतली सी लेयर होती है तो थोड़ी बहुत रहती है, तो थोड़ा सा गर्म गर्माहट रखती है कहना चाहिए, ठीक है। बहुत गर्म नहीं करेगी, बहुत गर्म कब करेगी, यही तो है globalwarming, ये समझना है। अब देखो ये जो लेयर है ये क्या कर रही है कि ज्यादा काफी हीट रेडिएशन को जाने दे रही है, थोड़ी बहुत जो है वो सोख ले रही है, जिससे कि हमारे अर्थ का एनवायरनमेंट गर्म रहे। मगर अब यही आप जो लेयर है इसको बहुत मोटा कर दो, कैसे, ये देखो ये खूब सारा प्रदूषण आपकी इंडस्ट्रीज से निकल रहा है, आपने डिफॉरेस्टेशन किया उससे निकल रहा है, ऑटोमोबाइल्स वगैरह से निकल रहा है। तो क्या हुआ, यही जो आपकी लेयर थी ग्रीन हाउस गैसेस की, देखो कितनी मोटी हो गई, हो गई ना, देखो इतनी मोटी लेयर हो गई। अब होगा क्या, अब होगा ये कि सोलर रेडिएशन तो आपका आ रहा है, ठीक है, मगर ये जो एब्जॉर्ब कर रही थी ना हीट को, ये बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब करने लगी। देखो सारी की सारी हीट को इसने एब्जॉर्ब कर लिया, जाने ही नहीं दिया। यहाँ देखो जाने भी दिया तो, मगर यहाँ पे क्या किया, खूब सारी खूब सारी खूब सारी हीट को एब्जॉर्ब कर लेगी। तो इससे होगा क्या, इससे अर्थ का सरफेस का टेम्परेचर बढ़ने लगेगा, तो ग्लोबल राइज इन टेम्परेचर होगा। वहीं ये लिखा है देखो, तो जब ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ जाती हैं एटमॉस्फेयर में तो ज्यादा हीट को ये ट्रैप करने लगती हैं, खूब ज्यादा खूब ज्यादा खूब ज्यादा हीट को ट्रैप करेंगी, जिसकी वजह से जो पृथ्वी की सतह होगी या अर्थ का सरफेस होगा उसका टेम्परेचर बढ़ने लगेगा और उसको कहेंगे globalwarming. समझ गए? तो ग्रीन हाउस गैसेस देखो दो पंगे करती हैं। क्या? पहला कि उसने जो ओजोन लेयर थी, जो बेनिफिशियल थी, जो यूवी लाइट को ट्रांसमिट कर रही थी, उसमें छेद कर दिए। तो पंगा क्या है, यूवी ट्रांसमिशन भी आ रहा है हमारे लिए, वो पंगा है। सेकेंड थिंग कि भैया ये थोड़ी बहुत हीट को एब्जॉर्ब करती थी, बाकी को जाने देती थी, क्योंकि पतली सी लेयर होती थी ग्रीन हाउस गैस। मगर अब क्या हो रहा है, अच्छी मोटी लेयर हो जाएगी तो सारी की सारी हीट को एब्जॉर्ब करने लगेगी, तो पृथ्वी की सतह का टेम्परेचर भी बढ़ने लगेगा, जिसकी वजह से globalwarming या बहुत ज्यादा गर्मी, आगे जाके तो ग्लेशियर्स भी पिघलेंगे, कोस्टल सरफेस के सी लेवल भी बढ़ जाएगा, वो अभी हम देखेंगे इफेक्ट ऑफ globalwarming में। तो इतना समझ में आ गया globalwarming क्या है? बहुत सिंपल तरीके से समझा रहा हूँ। दो चीज, पहला greenhouseeffect की वजह से जो, अ, ग्रीन हाउस गैसेस है उसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन वगैरह भी है, तो ओजोन लेयर जो है वो डिप्लीट हो गई, यूवी ट्रांसमिशन भी आ रहा है। सेकेंड थिंग कि भैया ये जो, अ, हीट रेडिएशंस है वो बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब करने लगे क्योंकि बहुत मोटी लेयर हो गई, जिसकी वजह से ग्लोबल राइज इन टेम्परेचर हुआ और जिसकी वजह से globalwarming हो रही है। ठीक, तो ऐसे याद रखना ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती हैं और उनका इफेक्ट क्या होता है। अब ये जो ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं ये आती कहाँ से, कौन-कौन से सोर्सेज होते हैं जिससे ये ग्रीन हाउस गैसेस निकलती हैं। सबसे पहले चीज तो याद कर लो फॉसिल फ्यूल, जैसे कि ऑयल, गैसोलीन, कोल, इनको जलाने से ग्रीन हाउस गैसेस उत्पन्न होती हैं। दूसरा नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स अगर आप यूज करते हो तब भी ग्रीन हाउस गैसेस निकलेंगी। कोल इंडस्ट्रीज, कोल माइनिंग वगैरह, ऑर्गेनिक मैटर्स, इन सब चीजों को जलाने से, इन सब चीजों की माइनिंग करने से भी ग्रीन हाउस गैसेस निकलती हैं। उसके अलावा लैंड फिलिंग वगैरह कर दोगे और राइ-, राइस पैडीज वगैरह बढ़ा दोगे, जो, आ, चावल की खेती वगैरह होती है उसको भी ज्यादा बढ़ा दोगे, और जो बायोमास जो कचरा वगैरह होता है उसको भी खूब सारा जलाओगे, तब भी ग्रीन हाउस गैसेस उत्पन्न बहुत ज्यादा हो सकती हैं, आगे जाके globalwarming करा सकती हैं। ठीक, अब ना आपने ये तो देख लिया कि भैया greenhouseeffect क्या होता है, ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती हैं, वो कहाँ से निकलती हैं। और तो फाइनली ये जो greenhouseeffect है ये करा क्या रहा है, ये करा रहा है globalwarming. तो आपको ना ये globalwarming भी पता होनी चाहिए कि क्या है। देखो फिर से समझाने की जरूरत नहीं है। globalwarming है क्या? globalwarming है कि जब पृथ्वी की सतह का टेम्परेचर बढ़ने लगे, किसकी वजह से? ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से। अब वो ग्रीन हाउस गैसेस में बहुत सारी हो सकती हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है फॉसिल फ्यूल्स बढ़ाने से, डिफॉरेस्टेशन करने से, तो ये सब जो खूब सारी ग्रीन हाउस गैसेस निकलेंगी तो करेंगी क्या, ऊपर जाके खूब मोटी लेयर बनाएँगी, तो खूब ज्यादा हीट को ये अब्सॉर्ब कर लेंगी या ट्रैप कर लेंगी और अर्थ की सतह से बाहर जाने नहीं देंगी, और फाइनल रिजल्ट क्या होगा, globalwarming या अर्थ का टेम्परेचर बढ़ना। ठीक, वही जो हमने यहाँ कहा था कि भैया ये जो आपकी लेयर है ये बहुत ज्यादा मोटी हो गई, तो बहुत ज्यादा हीट को एब्जॉर्ब कर लिया और बहुत हीट को ट्रैप कर लिया बाहर पृथ्वी के वातावरण में, जिसकी वजह से पृथ्वी की सतह का तापमान बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। That is globalwarming. अब भाई globalwarming अगर हो जाएगी तो उसकी वजह से क्या-क्या इफेक्ट होगा या क्या-क्या बुरी चीजें होंगी पृथ्वी पे। तो देखो globalwarming हुई तो सबसे पहली चीज तो कि भैया तापमान बढ़ेगा। कितना बढ़ेगा अगर सवाल आता है तो भाई लगभग ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2030 तक जो ग्लोबल सरफेस टेम्परेचर है, मतलब पृथ्वी की सतह का टेम्परेचर है, करीब 3 डिग्री तक बढ़ जाएगा। तो फॉर एग्जांपल अगर किसी जगह पे नॉर्मल टेम्परेचर 24 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है तो वहाँ पे फिर नॉर्मल टेम्परेचर ही 27 डिग्री सेंटीग्रेड रहने लगेगा। अगर किसी जगह पे 40 डिग्री सेंटीग्रेड नॉर्मल टेम्परेचर होता है तो अराउंड 43 डिग्री सेंटीग्रेड नॉर्मल टेम्परेचर रहने लगेगा। इससे होगा क्या भाई, तापमान बढ़ेगा तो सबसे पहली चीज होगी वो जो नॉर्थ पोल साउथ पोल में इतने बड़े-बड़े ग्लेशियर्स हैं ना, जो खूब बड़े-बड़े ग्लेशियर्स हैं, बर्फ के बड़े-बड़े माउंटेन्स हैं, बर्फ के बड़े-बड़े पहाड़ हैं, वो पिघलना शुरू हो जाएँगे। अब वो पिघलना शुरू हो जाएँगे तो होगा क्या कि जो समुद्र की सतह है, समुद्र का जो लेवल है, सी लेवल है, वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। कितना? करीब 0.3 मीटर्स तक ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि सी लेवल करीब 2050 तक 0.3 मीटर्स तक बढ़ जाएगा। बढ़ जाएगा यानी कि पानी का जो लेवल है वो ऊपर आ जाएगा। अब पानी का लेवल ऊपर आ जाएगा तो क्या होगा, जो कोस्टल एरियाज हैं, जो समुद्र से लगे हुए शहर हैं, जो समुद्र से लगे हुई जगह हैं, वो डूबना शुरू हो जाएँगी, सबमर्ज हो जाएँगी। समझ में आया? तो ये सारे पॉइंट्स एक साथ है। देखो पहले तो 3 डिग्री तक टेम्परेचर बढ़ जाएगा, टेम्परेचर बढ़ जाएगा, साउथ पोल नॉर्थ पोल में जो आ, बर्फ के पहाड़ हैं वो सब पिघलना शुरू हो जाएँगे। अब बर्फ पिघलेगी तो क्या होगा, पानी बढ़ेगा समुद्र में। पानी बढ़ेगा तो कितना बढ़ेगा, करीब 0.3 मीटर तक बढ़ जाएगा समुद्र का पानी, ऊपर आ जाएगा और लेवल उसका। अब लेवल ऊपर आ जाएगा तो क्या होगा, समुद्र की सतह पे बसे हुए, समुद्र के लेवल पे या समुद्र के कोनों पे जो शहर बसे हुए हैं, जो कोस्टल एरियाज हैं, वो डूबना शुरू हो जाएँगे। समझ गए? तो ये तो एक बहुत बड़ी चीज है जिसकी टेंशन सबको है। उसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं। अब भाई globalwarming हो गई तो एक्सट्रीम क्लाइमेटिक इवेंट्स होंगे, मतलब कि बहुत सारे साइक्लोन्स आएंगे, बहुत सारा सूखा पड़ेगा, बहुत सारी चीजें होंगी, ठीक। उसके अलावा जो बारिश है, जो एक नॉर्मल होता है ना कि भाई हमारे यहाँ जून जुलाई में बारिश आ जाती है और फिर बारिश इतने समय तक चलती है, उसका अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा या उसमें ऑल्टरेशन हो जाएगा। बारिश हुई तो हुई, नहीं हुई तो नहीं हुई, कहीं पे बहुत ज्यादा बारिश हो रही है, कहीं पे बिल्कुल भी बारिश नहीं हो रही है। अब ये सब नहीं होगा, बारिश अच्छे से नहीं होगी तो क्या होगा, गर्मी और बढ़ती जाएगी। गर्मी और बढ़ती जाएगी तो क्या होगा, जो सॉइल का मॉइस्चर है, मतलब जो पृथ्वी की सतह का जो मिट्टी होती है उसमें थोड़ी बहुत नमी वगैरह रहती है, वो पूरी की पूरी खत्म हो जाएगी। देखो बारिश हो नहीं रही है, गर्मी बढ़ती जा रही है, नमी खत्म हो गई। नमी खत्म हो गई तो क्या होगा, जमीन बंजर होनी शुरू हो जाएंगी। तो भाई आप वहां पे फार्मिंग नहीं कर पाओगे, खेती नहीं कर पाओगे, तो और पंगे हो गए। तो, तो कितने सारे पंगे हुए, टेम्परेचर बढ़ गया, ग्लेशियर पिघल गए, सी लेवल बढ़ गया, कोस्टल एरियाज डूब गए, एक्सट्रीम क्लाइमेटिक इवेंट्स जैसे कि साइक्लोन्स या ड्राफ्ट आ गए, बारिश भी अच्छे से नहीं हुई, बारिश अच्छे से नहीं हुई तो जमीन बंजर हो गई, खेती नहीं हो पाई, कितने सारे पंगे हैं। इसीलिए globalwarming के बचाव करना बहुत जरूरी है। ग्रीनहाउस इफेक्ट्स को बचाना, रोकना या ग्रीन हाउस गैसेस को कम करना बहुत जरूरी है, ठीक है, जिससे कि globalwarming ना हो सके या कम हो जाए, ठीक। अब इतनी सारी तो बोल बोल दिया अपन ने कि भैया globalwarming को बचाना है, नहीं होने देना है, ग्रीन हाउस गैसेस को कम करना है, उसके लिए किया क्या? तो भाई globalwarming के प्रिवेंशन के लिए क्या हुआ, वर्ल्ड लेवल पे क्योटो में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी 2005 में, 16 फरवरी 2005 में, उसमें kyotoprotocol लाया गया था। उस kyotoprotocol का मुख्य उद्देश्य क्या था? उसका मुख्य उद्देश्य था कि भैया ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं उनका उत्सर्जन या उनके निकलने को, उनको बहुत ज्यादा कम करना है ग्लोबली। ग्लोबली कम करना है, यानी कि सारे देशों को मिलके कुछ ऐसा करना है कि ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन या ग्रीन हाउस गैसेस को ज्यादा हवा में छोड़े ही नहीं। कितने प्रतिशत कम करना है ग्रीन हाउस गैसेस को? तो लगभग 18% तक हमको कम करना है। ये kyotoprotocol के तहत निर्णय लिया गया था। तो इसमें कितने देश शामिल हुए थे? करीब एक सौ सतासी, यानी कि करीब 187 कंट्रीज ने इसमें भाग लिया था। अब इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, मेन टारगेट क्या था? इसका मेन टारगेट था ग्रीन हाउस गैसेस को कम करना और जो greenhouseeffect या globalwarming करा रही हैं गैसेस उनको कम करना। तो कौन कौन सी गैसेस, जैसे कि कार्बन मोनो कार्बन डाइऑक्साइड को कम करना, मीथेन को कम करना, नाइट्रस ऑक्साइड को कम करना, सल्फर हेक्साफ्लोराइड को कम करना, परफ्लोरोक्लोरोकार्बन्स को कम करना और क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी इसको कम करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने पढ़ा था ना कि ये ओजोन को निपटा रही है, ओजोन में छेद कर रही है, तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को भी कम करना। तो ये आपको ये अलग से याद रखना है क्योंकि कई बार kyotoprotocol करके आपको शॉर्ट नोट आ जाता है, तो kyotoprotocol को अलग से आपको याद रखना है शॉर्ट नोट के तौर पे, ठीक है। तो आपको kyotoprotocol में पता करना है कि भैया ग्रीन हाउस गैसेस को कम करना, करीब 18% 2005 में हुई थी कॉन्फ्रेंस, 187 कंट्रीज ने भाग लिया था और ये सारी गैसेस हैं जिनको आपको कम करना है, ठीक। तो ये globalwarming के प्रिवेंशन के लिए आपको पता होना चाहिए। अब kyotoprotocol तो देख लिया, उसी से मिलता जुलता एक और नाम आता है, that is parisprotocol. तो पेरिस में भी एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें, जिसका मुख्य उद्देश्य क्या था, उसका उद्देश्य था कि कार्बन डाइऑक्साइड को के एमिशन को, कार्बन डाइऑक्साइड के निकलने को आपको हवा में छोड़ना कम करना है, CO2 के एमिशन को सारे देशों को मिलके कम करना है, ठीक है। तो ये parisprotocol था। तो kyotoprotocol याद रखना कि globalwarming के लिए kyotoprotocol बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। एक और वाइवा में जैसे कि आपसे पूछ लिया जाता है heatisland का मतलब क्या होता है, तो heatisland भी थोड़ा आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है। heatisland कुछ नहीं है यार, देखो आपने देखा है कि जब आप शहर से गांव जाते हो तो आप बोलते हो ना यार यहाँ कितनी हरियाली है, यहाँ कितनी ठंडक है, वहीं शहर में कितनी गर्मी है, शहर कितना वार्म है। ऐसा क्यों होता है? देखो शहर में बहुत सारी चीजें होती हैं, एक तो इंडस्ट्रीज हो गई तो वहां से धुआं निकलेगा, दूसरा आपके ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हो गए उससे खूब सारा धुआं निकलेगा, उसके अलावा ग्रीनरी बहुत कम है तो जंगल बहुत कम है, पेड़ पौधे बहुत कम है, उसकी वजह से गर्मी ज्यादा होगी, ठंडक कम होगी। वहीं रूरल एरियाज में इसका उल्टा है, रूरल एरियाज में इंडस्ट्रीज उतनी नहीं है, रूरल एरियाज में कारें वगैरह गाड़ियां वगैरह उतनी नहीं चलती हैं तो धुआं वगैरह उतना नहीं निकलता। रूरल एरियाज या गांव में ग्रीनरी बहुत ज्यादा है, पेड़ पौधे बहुत ज्यादा हैं, जंगल बहुत ज्यादा है, खेत बहुत ज्यादा है, तो अपने आप ही ठंडक ज्यादा होती है। इसलिए क्या होता है, रूरल एरियाज या ग्रामीण क्षेत्र जो होते हैं वो ठंडे होते हैं, जबकि जो शहरी क्षेत्र होते हैं, शहर होता है, सिटीज होती हैं, वो ज्यादा गर्म होती हैं और गर्म होती हैं इसीलिए उनको एज अ heatisland भी कहते हैं। तो आपको ये समझाते आना चाहिए अगर वाइवा में पूछ लें कि भैया heatisland का मतलब क्या होता है, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको greenhouseeffect और globalwarming में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की तो भाई थ्योरी एग्जाम में आपको शॉर्ट नोट आ जाता है, greenhouseeffect पे आ जाता है, ग्रीन हाउस गैसेस पे आ जाता है, globalwarming पे आ जाता है, kyotoprotocol पे आ जाता है। तो ये थ्योरी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है भैया। शॉर्ट नोट इस पे कहीं ना कहीं तो आपको फंसेगा, स्टार क्वेश्चन है, इसको छोड़ना मत। Global warming, greenhouse effect, green house gases, kyotoprotocol, किसी पे भी आपको शॉर्ट नोट आ सकता है, ठीक। वाइवा, वाइवा में इंपॉर्टेंट चीजें क्या है? वाइवा के लिए पहला तो इंपॉर्टेंट चीज कि भैया ग्रीन हाउस गैसेस के नाम बता दो, ये आपसे बोला जाता है। सेकेंड चीज, globalwarming कैसे होती है, ये वाइवा में पूछा जाता है, तो इस तरह से आप समझा सकते हो। तीसरी चीज वाइवा में पूछी जाती है कि भैया ग्रीन हाउस गैसेस कहाँ कहाँ से निकलती हैं, तो ये बताते आपको आना चाहिए। ठीक, उसके अलावा वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट कि globalwarming के इफेक्ट क्या-क्या होंगे या आगे जाके globalwarming क्या-क्या पंगे करा सकती है, तो ये बहुत अच्छे से समझाना। लाइन से याद रखोगे तो याद रहेगा आपको। टेम्परेचर बढ़ गया, ग्लेशियर्स पिघल गए, सी लेवल बढ़ गया, कोस्टल एरियाज डूब गए, एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशंस हो गई, रेनफॉल कम हो गई, मॉइस्चर कम हो गया, तो फार्मिंग नहीं हो पाई। लाइन से याद रखोगे तो याद रहेगा। ठीक, kyotoprotocol वाइवा में पूछ लिया जाता है, kyotoprotocol क्या होता है, या दूसरी तरह से वाइवा में पूछ लिया जाता है कि globalwarming के प्रिवेंशन के लिए सभी देशों ने मिलकर क्या किया, तो ये समझाते आना चाहिए। और heatisland ये भी वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो ये समझाते आना चाहिए। ठीक, तो ये तो हो गए आपके वाइवा के क्वेश्चंस। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू तो ये कई बार आता है, ग्रीन हाउस गैसेस के नाम बताओ, तो आपको बताते आना चाहिए। उसके बाद हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन किसका होता है ये पूछा जाता है, सेकंड हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन ये पूछा जाता है, और मैक्सिमम इफेक्ट globalwarming पे किसका होता है ये पूछा जाता है। फिर ओजोन लेयर कैसे बचाव करती है ये भी पूछा जाता है, और ओजोन लेयर के डिप्लीटेशन में कौन सी नॉन नेचुरल गैस है जिसका अहम रोल है, दैट इज क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये भी आपको एमसीक्यू आया हुआ है। ठीक, उसके अलावा आपको एक एमसीक्यू ये भी आया था कि भाई ग्रीन हाउस गैसेस को डिक्रीज करने के लिए क्या किया, तो kyotoprotocol. और एक एमसीक्यू ये भी आया है कि कितनी परसेंट गैसेस को कम करना है, तो करीब 18% तक कम करना है। ठीक, उसके अलावा heatisland पे एमसीक्यू आ सकता है, parisprotocol पे एमसीक्यू आ सकता है। ठीक, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको greenhouseeffect में, globalwarming में और kyotoprotocol में पता ही होनी चाहिए। Thank you.